जी गुड इवनिंग। तो एक नया chapter, chapter number 11, international financial management. Risk management शायद हमने बीच में कर लिया था, ठीक है। इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट की अगर बात करें तो उसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 2 या 3 हैं। इसमें ना एक, अगर मैं कहूँ कैपिटल बजटिंग पूरी तरह से इन्वॉल्व था, हाँ। आईसीएआई ने एक क्वेश्चन ऐसा भी दे दिया था जिसमें एडजस्टेड एनपीवी मांगा था। भाई है ही नहीं है सिलेबस में यार, वो तो ओल्ड सिलेबस में कैपिटल बजटिंग हुआ करता था। पर हो सकता है इंस्टीट्यूट का ये सोचना हो क्योंकि कैपिटल बजटिंग सीए इंटर में चला गया है तो वहाँ एडजस्टेड एनपीवी पढ़ा होगा बच्चे ने और पढ़ के तभी तो न्यू सिलेबस दे रहा है। एडजस्टेड एनपीवी था ओल्ड सिलेबस में कैपिटल बजटिंग में, उसके बाद वो सीए इंटर में शिफ्ट हो गया, वहाँ भी एडजस्टेड एनपीवी है, पर उसको मैं पूरी तरह से तो पढ़ा नहीं पाऊँगा, लेकिन, अ, उस क्वेश्चन को डिस्कस जरूर करूँगा, हालाँकि कुछ है नहीं है कॉन्सेप्ट्स। तो पहले ये वाला क्वेश्चन देख लें। हाँ जी, तो देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 1 एग्जाम में आया है, एग्जाम में जनवरी 2021 में आया हुआ है, न्यू सिलेबस, और कितने नंबर का क्वेश्चन है, 8 नंबर। लिखा है propose foreign investment involve creation of plant with annual output of 1 million units. The entire production will be exported at a selling price dollar per unit. Sir है क्या चक्कर? कुछ नहीं भाई, सीधी सी बात, उनका ये कहना कि एक प्लांट लगा रहा है, प्लांट, और बोले हम एक्सपोर्ट करेंगे 1 मिलियन, मतलब डॉलर नहीं यार, 10 लाख यूनिट्स, 10 लाख यूनिट्स, और कितने के हिसाब से सेलिंग प्राइस, वो है डॉलर टेन। ठीक, एक लाख के दस, दस लाख यूनिट्स दस डॉलर के हिसाब से सेल्स करेंगे। एट द करंट, सुनो, सुनोगे ध्यान से, At the current rate of exchange, अगर आज के एक्सचेंज रेट को देखा जाए तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन डॉलर्स में, डॉलर्स में बता रहा है, और वो कितना है डॉलर सिक्स पर यूनिट, मतलब एक यूनिट का कॉस्ट, एक यूनिट बनाने का कॉस्ट। वैसे तो यार इंडिया इंडिया वाली तो बात कहीं किया नहीं, वैसे अगर मैं देखूँ तो वो रुपीज़ में, मैं ऐसे मान के चल रहा हूँ कि ये जो प्रोडक्शन का काम है वो इंडिया में हो रहा है, ठीक है, और उसको एक्सपोर्ट कर रहे हो आप, अ, यूएस में, तो वहाँ से एक डॉलर, लेकिन एक डॉलर कितने, एक यूनिट कितने का बिकेगा, दस डॉलर का, लेकिन उस यूनिट को बनाने में कॉस्ट कितना लग रहा है वो तो रुपीज़ में लगेगा ना। बोले रुपीज़ रुपीज़ का आप झंझट आप मत करो कन्वर्ट, हम बता दे रहे हैं रुपीज़ में जितना भी होता होगा आपको डॉलर में एक यूनिट बनाने का छः डॉलर कॉस्ट आ रहा है, मतलब cost per unit, cost per unit आ रहा है डॉलर सिक्स। तो सी तो ज़्यादा आसान हो गया, एक यूनिट बनाने में छः डॉलर लग रहा है और दस डॉलर का आप बेच रहे हो, टेन डॉलर्स का बेच रहे हो। Dollar is expected to decline by ten percent और फिफ्टीन परसेंट। अब अनुमान, अनुमान ये है कि डॉलर या तो दस परसेंट से डाउन होगा या तो पंद्रह परसेंट से डाउन होगा। सर ये कैसे निकला? सबसे पहले मान लो एक डॉलर का रेट आज पचास रुपए, तो बेटे मन से बोल रहा हूँ, एक यूनिट बनाने में तीन सौ रुपये खर्च होता है, पचास रुपये रेट है, इस हिसाब से एक यूनिट बनाने में छः डॉलर लगते हो गए, ये मन से लिखा है। लग तो तीन सौ, पर डॉलर का रेट डिक्लाइन हो गया, मतलब डॉलर पचास से महँगा हो गया, फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव हो गया, मन से बोल रहा हूँ। मान लो सर डॉलर का रेट कुछ भी लिख सकता हूँ, डिक्लाइन हो गया मतलब डॉलर जो है वो सस्ता हो गया, डॉलर सस्ता हो गया, एक डॉलर जो है तो सस्ता ये थोड़े ना होता, छोड़ो मैं ज़्यादा इन ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहा हूँ, ज़रूरत नहीं। बोल रहा है कि डॉलर जो है वो डिक्लाइन हो गया टेन परसेंट से, ठीक है। बोले टेन परसेंट से भी डिक्लाइन हो सकता है या पंद्रह परसेंट से भी डिक्लाइन हो सकता है डॉलर, ठीक है। The change in local cost of production, तो बोले डिक्लाइन होने की वजह से जो कॉस्ट पर यूनिट लग रहा है, कॉस्ट पर यूनिट छः रुपए, वो बोल रहा है कि ये छः जो है ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो सकता है, पर वो डिपेंड किस पे कर रहा है कि डॉलर का रेट डिक्लाइन हो रहा है कि नहीं हो रहा।
सर क्या कहानी बनी अभी तक? कहानी बड़ी सिंपल है, दस लाख यूनिट्स का प्रोडक्शन कर रहे हैं, सेलिंग प्राइस है दस डॉलर की, कॉस्ट पड़ रहा है छः डॉलर, लेकिन सिनारियो है कि एक सिनारियो है कि डॉलर का रेट दस परसेंट से भी कम हो सकता है, एक सिनारियो है कि डॉलर का रेट पंद्रह परसेंट डिक्लाइन हो सकता है, डॉलर डिक्लाइन हो सकता है, sorry dollar is expect, dollar decline हो सकता है। तो उस कंडीशन में बोले कॉस्ट पर यूनिट वो भी कम हो जाएगा। ठीक, बताओ सही। तो बोले करंट एक्शन और क्या बोल रहा है, from the expected current level. अब देखो, अब यहां से सुनना बेटे क्या लिखा हुआ, बोले डिक्लाइन अगर हुआ ही नहीं डिक्लाइन तो, तो बोले local cost of production dollar six ही रहेगा, डॉलर सिक्स। और इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि डॉलर का डॉलर डिक्लाइन नहीं होगा? बोले point four percent, point four probably forty percent. ऐसा भी है कि डॉलर डिक्लाइन हो सकता है दस परसेंट से, उस कंडीशन में ये जो छः डॉलर है ये तीस पॉइंट थ्री से कम हो जाएगा, it means dollar five point seven zero आपको पड़ेगा कॉस्ट। और इस बात की चांसेस कितना है, फोर्टी परसेंट। ऐसा भी हो सकता है कि डॉलर पंद्रह परसेंट से डिक्लाइन हो जाए, उस कंडीशन में कॉस्ट पर यूनिट पड़ेगा आपको माइनस पॉइंट वन फाइव और, तो बोले फिर dollar five point five five ही पड़ेगा। और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट टू। एक टॉपिक हुआ करता था कैपिटल बजटिंग में सिनारियो एनालिसिस। ये एक सिनारियो है कि डॉलर का रेट डिक्लाइन ही नहीं होगा, ये एक सिनारियो है कि डॉलर का रेट दस परसेंट से डिक्लाइन होगा, और एक सिनारियो ये बना कि डॉलर का रेट पंद्रह परसेंट से डिक्लाइन होगा। ठीक है, the plant, ये भी अब आगे और बात कर लेते हैं। लिखा है the plant at the current rate of exchange, अगर आज ही के रेट को देखा जाए तो प्लांट पे डेप्रिसिएशन लगेगा वन मिलियन एनुअली, डॉलर दस लाख, मतलब रुपीज में कुछ लगता होगा डेप्रिसिएशन, उसके इक्विवेलेंट डॉलर दस लाख। पर डॉलर डिक्लाइन होगा तो डेप्रिसिएशन भी तो डिक्लाइन हो जाएगा। ठीक है, बात करेंगे। टैक्स का रेट कितना है, thirty percent. You are required to find out क्या मांगा है, annual cash flow, C F A T, cash flow after tax, हम एक्सपर्ट हैं निकालने में। Under all the different scenario of exchange rate, सुनो सुनो, वो कहता है कि तीन सिनारियो में, सिनारियो तीन ही है, आप सी एफ ए टी निकालिए। अगर डॉलर डिक्लाइन ही नहीं होता, अगर डॉलर दस परसेंट से डिक्लाइन होता है, अगर डॉलर पंद्रह परसेंट से डिक्लाइन होता है। और सी एफ ए टी कैसे निकालते हैं, सेल्स माइनस कॉस्ट, सर ये क्या आ गया, C F B T minus depreciation. तो फिर क्या, ये तो पता है यार आपको, एक बार देख ही लेते हैं।
चलो तीन सिनारियो हमें दिख रहा है, सिनारियो 1, सिनारियो 2, सिनारियो 3। तीनों ही सिनारियो में कितना कितना यूनिट्स बिकेगा, 10 लाख, 10 लाख, 10 लाख। सेलिंग प्राइस दस रुपए, दस रुपए, दस रुपए, दस डॉलर। वेरिएबल कॉस्ट, कॉस्ट पर छः भी हो सकता, पाँच रुपए सत्तर पैसे भी, पाँच रुपए पचपन पैसे भी, ये मैं आपको समझा चुका हूँ। तो प्रॉफिट एक यूनिट पे आया चार रुपए, चार रुपए तीस पैसे, चार रुपए फोर्टी फाइव पैसे, और इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया total profit forty lakhs, forty three lakhs, forty four lakh fifty thousand. अब बात करते हैं डेप्रिसिएशन पे। अगर डॉलर डिक्लाइन नहीं होता, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो डेप्रिसिएशन दस लाख डॉलर। लेकिन अगर दस परसेंट से डिक्लाइन हो रहा तो डेप्रिसिएशन भी तो दस परसेंट से डिक्लाइन होगा उस हिसाब से। और सर अगर पंद्रह परसेंट से डिक्लाइन होगा उस हिसाब से आप काम कर लीजिए, दस लाख माइनस पंद्रह परसेंट, तो डॉलर के डिक्लाइन होने से डेप्रिसिएशन डिक्लाइन हो गई होगा। पीबीटी, फिर टैक्स माइनस किया, पैट आ गया, फिर डेप्रिसिएशन, तो this is C F A T. क्या इसको मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत है? नहीं। क्या अलग-अलग सिनारियों में काम हुआ है? यस, अलग-अलग सिनारियों में काम कर लिया। पूछा ही था अलग-अलग सिनारियों में, बताइए। दूसरा एक्सपेक्टेड वैल्यू, एक्सपेक्टेड आएगा, एक्सपेक्टेड तो C F A T into probability summation करना पड़ेगा। ये तो एक्सपेक्टेड का मतलब आपको पता है, पोर्टफोलियो खूब पढ़ा है आपने। This into probability, this into probability, this into probability, this is expected C F A T thirty two lakh twenty six thousand expected. Point number 1 हो गया, 2 हो गया। पॉइंट नंबर 3 लिखा वायबिलिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट प्रपोजल, ठीक है, एज्यूमिंग एन इनिशियल इन्वेस्टमेंट है 25 मिलियंस, ठीक है, on plant and working capital with required rate of return कितना है 11%। On the basis of C F A T arrived under option 2, बोले ये जो सी एफ ए टी है ना जो निकाला था उसके बेसिस पर, और बोले सी एफ ए टी 3% से ग्रो करेगा, तो ग्रोथ रेट दिया 1.03, परपेचुअल कर लो इसको 0.11 माइनस पॉइंट जीरो थ्री। कोई ईयर नहीं दिया कि 3 साल का दिया, वो एक्सपेक्ट 3 साल का नहीं दिया, 3 साल का नहीं दिया, प्रोबेबिलिटी दिया कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो, 3 साल का नहीं, ठीक है। तो अब देख लेते हैं thirty two lakh twenty six thousand नहीं, point one one minus point zero three, तो ये आ गया thirty two lakh twenty six thousand into one point zero three divided by M R C equal. तो सर ये आ गया डॉलर चार सौ पंद्रह lakh thirty four seven five zero. ये क्या आ गया? कैश इनफ्लो। और कैश आउटफ्लो कितना दिख रहा है? ये दिख रहा है ट्वेंटी फाइव मिलियंस। तो एनपीवी निकाल लेते हैं, खत्म। परपेचुअल के बेसिस पे ये एनपीवी, एनपीवी क्या प्रोजेक्ट की पॉजिटिव, पॉजिटिव है तो क्या प्रोजेक्ट वायबल है? यस, प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। आ, सर ये क्वेश्चन वैसे आ, कहाँ का है? अगर मैं कहूँ ओल्ड सिलेबस में आया कि न्यू, वैसे तो न्यू सिलेबस में आया है, पर ये जो क्वेश्चन है ये सिनारियो एनालिसिस का, ये भी कैपिटल बजटिंग का। ठीक, टोटल मुझे कितने क्वेश्चन करवाने हैं इसमें? सर टोटल मिलाकर हमको तीन क्वेश्चन करने हैं। पहला क्वेश्चन हो चुका है जो आउट ऑफ सिलेबस ही मानूँगा मैं न्यू सिलेबस के लिए। ठीक है, दिमाग चलाते तो भी क्या चलाते, चला लेते वैसे तो एक्सपेक्टेड एनपीवी वो तो निकाल ही लेते, बस वो थोड़ा सा डॉलर डिक्लाइन वाली बात लिखी ना, वो थोड़ा सा परेशान कर सकता। चलो अब आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर टू जनवरी 2021 में आया है भाई, न्यू सिलेबस में आया और ये कितने नंबर का क्वेश्चन है? आठ नंबर का। ये क्वेश्चन अच्छा था, हाँ ये क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए। देखा, एक्स लिमिटेड इंडियन कंपनी है, is considering a proposal to make an investment dollar one sixty five in Latin America. Dollar एक सौ पैंसठ लाख इन्वेस्टमेंट कर रहे हो और इन्वेस्टमेंट कहाँ कर रहे हो? यूएस में। ठीक है, तो करंट स्पॉट एक्सचेंज रेट और रेट दिया है रुपीस पर डॉलर का 72। All investment and revenue will occur in dollar. ठीक है, कोई शक ही नहीं, यूएस में काम हो रहा तो भैया जो माल बिकेगा वो डॉलर्स में बिकेगा, तो वो डॉलर्स में ही आएगा। ठीक है, द डॉलर और आईएनआर रिस्क फ्री रेट, ये काम आता है आईआरपी के हिसाब से फॉरवर्ड रेट निकालने का। डॉलर में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया है? आठ परसेंट, और इंडिया का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया है? बारह परसेंट, नो डाउट ज़्यादा होना चाहिए। तो following cash flow is expected, cash flow निकाल कर दे दिया, सेल्स में बोले सीएफएटी निकाल कर दे दिया। ऐसे में रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न कितना है? फोर्टीन परसेंट। बेटे रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न भर दिया, और मैंने कहा था अगर रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न दिया है तो वो इंडिया का ही मानना, या तो साफ साफ बोल दे कि यार फॉरेन करेंसी का रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न, ये इंडिया का रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न दिया है fourteen percent. You are required to calculate viability of the project using foreign currency approach. तो मैंने आपको दो चीजें बताई थी, एक होता था होम करेंसी अप्रोच, एक होता था foreign currency approach. Home currency approach में होता क्या था, जो फ्यूचर में जो फॉरेन करेंसी में कैश फ्लो आएगा डॉलर्स में, उसको सबसे पहले हम होम करेंसी में कन्वर्ट कर देते थे। याद आया? हाँ सर याद है, होम करेंसी में कन्वर्ट कर देते थे। ठीक है, किस रेट से? फॉरवर्ड रेट निकाल लेते आज का, आज का तो दिया फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का, वी यूजिंग आईआरपी, और एनपीवी निकाल लेते थे। और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना यूज करते? 14%। पर फॉरेन करेंसी अप्रोच में हम डॉलर को रुपीस में कन्वर्ट नहीं करते हैं, हम सीधा क्या करते हैं, ये जो डॉलर है इसी को डिस्काउंटिंग करते हैं, इसी को डिस्काउंटिंग करेंगे किस रेट पे? वहाँ के required rate of return, dollar का, और डॉलर का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न के लिए क्या करना होगा, वहाँ का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न 14% नहीं है, वो बनाना पड़ेगा। और वो कैसे मैंने सिखाया था कि भाई 1.14 कहाँ का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, इंडिया का, उसमें से रिस्क प्रीमियम हटाओगे 12% और उसमें यूएस का जोड़ दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, ये मैं सिखा चुका हूँ। तो 1.14 डिवाइडेड बाय 1.12 इंटू 1.08, तो माइनस वन कर दो, तो ये आ गया 0.099, 1.099। तो वहाँ का required rate of return US का कितना हो गया, 9.9%। और इस 9.99% से डिस्काउंटिंग करोगे इन सबको, वही किया होगा, ये निकाला और 9.9% से डिस्काउंटिंग किया, जो किसमें है, ये जो डॉलर्स है ना, इसको ये डिस्काउंटिंग किया, ये आया डॉलर्स में, इन्वेस्टमेंट डॉलर्स में, तो एनपीवी पर ये एनपीवी किसमें आया, डॉलर्स में, और एनपीवी का मतलब प्रेजेंट वैल्यू, तो इसको कन्वर्ट आज के रेट से कर दोगे तो ये एनपीवी इन रुपीज आ गया। और क्या ये पॉजिटिव है? हाँ, अगर पॉजिटिव है तो क्या इसे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? क्या कुछ नया था? कुछ भी नहीं। क्या ये आपसे मेरे बिना बताए भी हो सकता था? हाँ जी, आराम से हो सकता था। ठीक है सर, पहला वाला पॉइंट में दिक्कत नहीं। बोले what will be the impact if there is a withholding tax 10%, मतलब टीडीएस टाइप का। बोले पूरा नहीं लाने देंगे, आप जो कमाओगे, ए, जो भी कमाओगे कैश फ्लो आपको पूरा नहीं मिलेगा, उसका 10% कट जाएगा टीडीएस, तो फिर क्या आएगा एनपीवी? तो चलो total present value of cash flow dollars में आई 18.02, ये वाला 18.02, उसका 10% कट जाएगा विथ होल्डिंग टैक्स, तो आपको ये आ गया विथ होल्डिंग टैक्स के बाद उसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट, बस ये विथ होल्डिंग टैक्स माइनस करना था और कुछ नहीं है, तो ये आ गया डॉलर्स में, और इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो नेगेटिव एनपीवी आ रहा। अगर नेगेटिव एनपीवी है तो प्रोजेक्ट वायबल है कि नहीं? नहीं।
बस। दूसरे पॉइंट में विथ होल्डिंग टैक्स में दिक्कत हो सकती थी, क्योंकि अगर मैं सोचता तो मैं ऐसे भी सोचता कि यार ये तो हर साल आ रहा होगा ना मेरे पास कैश फ्लो, तो इसमें से भी विथ होल्डिंग टैक्स माइनस करेंगे, इसमें से भी विथ होल्डिंग टैक्स अलग अलग ईयर में माइनस करेंगे, तो सर उसकी वजह से थोड़ा सा अंतर आ जाएगा, पर ठीक है थोड़ा सा चल जाएगा। तो ये क्वेश्चन था। एक और क्वेश्चन है जो मुझे आपको करवाना है, वह है ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, एग्जाम नवंबर 2020, न्यू सिलेबस आठ नंबर का क्वेश्चन। तो सारे क्वेश्चन न्यू सिलेबस के ही आना यार, अजीब अजीब से क्वेश्चन आए, ऐसा नहीं एक आध क्वेश्चन ना। और ये क्वेश्चन तो यार होश उड़ गया बच्चों को, पढ़ते तो एक बार। The management of a multinational company T L limited is construction of infrastructure project. A proposal to construct a toll road बना रहा है भाई, टोल रोड, और कहाँ बनाया जा रहा है? नेपाल में बनाया जा रहा है टोल रोड। बताओ कितनी अच्छी बात है। आप कहाँ के रहने वाले हो? ऐसा कुछ इसमें लिखा ही नहीं। ठीक है, the following information is available. Initial investment will be purchase, बोले इक्विपमेंट खरीदना पड़ेगा भैया, रोड बना रहे हो तो ऐसे नहीं बनेगा, कुछ मशीनरी खरीदनी पड़ेगी, और उसको नेपाली करेंसी में नहीं दे रखा, डॉलर में दे रखा है टू फिफ्टी लैक्स। चलो तो ऐसा करें, ये कोई प्रोजेक्ट होगा, टोल रोड बना रहा है, ठीक, इसके लिए क्या खरीदना पड़ेगा? कोई इक्विपमेंट जो को कितने का है? डॉलर दो सौ पचास लाख, और लाइफ कितनी है? Ten years. The depreciation on equipment will be charge on S L M basis पे, डेप्रिसिएशन स्ट्रेट लाइन बेसिस पे लगेगा, ठीक है। Earning before interest, depreciation, tax and amortization. Earning before interest, depreciation, tax and amortization, और ये कलेक्ट होगा टोल रोड से dollar thirty three lakhs per annum होगा ये, ठीक है। और कितने साल तक कलेक्ट होगा? बीस साल तक। कुछ लोगों की एक्सपर्ट ओपिनियन आ सकती है कि सर प्रोजेक्ट ही दस साल का, बीस साल तक कैसे कलेक्ट करोगे? दस साल में तो लाइफ ही खत्म हो जाएगी। लाइफ टोल रोड की खत्म नहीं होगी भाई। जो हम इक्विपमेंट खरीद रहे हैं ना उसको बनाने के लिए टोल रोड, वो इक्विपमेंट दस साल तक चलेगा। रोड तो आज की आज बना रहे हैं हम लोग, फर्स्ट ईयर से ही रेवेन्यू स्टार्ट हो जाएगा। जो इक्विपमेंट है वो कितने साल में खत्म होगा? दस साल तक।
और थर्टी थ्री लैक्स कलेक्ट होगा कितने साल तक? बीस साल तक। To encourage investment Nepalese government is offering a fifteen year term loan. बताओ भाई, नेपाल की जो गवर्नमेंट है ना, बोलती है हमसे लोन ले लीजिए, कितना? बोले डॉलर वन फिफ्टी लैक्स, और जो मार्केट में रेट है उससे भी कम, तभी तो ऑफर कर रहा है, इनकवरेज कर रहे हैं, कवरेज कर रहे हैं ना, इनकवरेज किसको? इन्वेस्टमेंट को। और सिर्फ कितने परसेंट पे? बोले सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से आपको लोन मिल जाएगा अगर आपको लोन लेना है तो। हमने कहा ठीक है, क्यों नहीं लेंगे, मार्केट से कम में मिलेगा तो बिल्कुल लेंगे। तो interest is to be paid annually, interest तो बोले हम ईएमआई नहीं, इंटरेस्ट जो है वो हर साल पेड करेंगे, और जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो at the end of fifty one tranche में हम पेमेंट कर देंगे। यहाँ बात किसकी आई है पर सर? यहाँ बात आई है लोन की। Require rate of return for the project under all equity finance, ये इंपॉर्टेंट है। बोले लोन को छोड़ो, अगर सारा पैसा इक्विटी के थ्रू होता तो बोले डिस्काउंटिंग रेट कितना होता? ट्वेल्व परसेंट, अगर इक्विटी फाइनेंस होता तो। Post tax cost of debt five point six, ये कॉस्ट ऑफ डेट है, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है मार्केट का। टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, तो इंटरेस्ट का रेट निकल सकता है क्या? Five point six divided by point seven, ये post tax cost of debt है ना, आठ परसेंट। तो देखा जाए तो मार्केट में डेट का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो एट परसेंट है, जबकि नेपाली गवर्नमेंट ने हमको कितने परसेंट पे दी? छः परसेंट पे लोन। तो वैसे तो हमारा फायदा है, लोन लेने से भी फायदा भाई, आठ परसेंट मार्केट में चल रहा है और हमें छः परसेंट भी मिल रहा है, फायदा है यहाँ पे, ठीक है। All cash flow will be in US dollar, ignore inflation, ठीक है। You are required to advise the management on the viability of proposal by using, ये एक टेंशन है, एडजस्टेड एनपीवी मेथड। और यहां दिक्कत आ गई, अगर वो बोलता भैया वायबल है कि नहीं बस इतना बता दो सर, अगर वो बोलता वायबल है कि नहीं बस इतना बता दीजिए, तो हम कैसे भी जुगाड़ लगा के एनपीवी तो निकाल ही लेते, फिर सोचते क्या करना। सवाल बस इतना सा है, उसने कहा नहीं हमें क्वेश्चन सॉल्व करोगे एडजस्टेड एनपीवी मेथड, ये कभी पढ़ा नहीं है। और ये कहाँ है? ये सीए फाइनल में कैपिटल बजटिंग में हुआ करता था और अब सीए इंटर में है, तो मैं कैसे पढ़ाऊं, मेरे सिलेबस में ही नहीं है तो। और इंस्टीट्यूट को ऐसा लग रहा होगा कि आप पहले से पढ़ के आए हो सीए इंटर में कैपिटल बजटिंग में, बस समस्या यही थी। और अभी मैं एडजस्टेड एनपीवी आज भी नहीं पढ़ाने वाला हूं, बस वो करना क्या, करना कुछ नहीं है। क्या लोन लेने से भी आपको कहीं ना कहीं फायदा है? हाँ जी, कैसे सर? आठ परसेंट जो है छः परसेंट में मिल रहा है, फायदा है। जो इंटरेस्ट है उस पर टैक्स सेविंग होता है, ये एक फायदा है सबसे लोन लेने में। तो इन्होंने क्या किया, एडजस्टेड एनपीवी कुछ नहीं है, आप पहली बार required rate of return equity के पर्पज से एनपीवी निकालिए, जिसको आप बेस एनपीवी बोलते हैं। फिर डेट से भी फायदा है, वो भी एनपीवी निकालिए, दोनों को जोड़ दीजिए, दिस इज एडजस्टेड एनपीवी। समझा रहा हूँ, समझा क्या? सीधा क्वेश्चन, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दे रखा है, एक तो बारह परसेंट का दस साल का, ठीक, इक्विटी के लिए। इसके अलावा और क्या दे रखा है, बारह परसेंट का बीस साल का, ऐसे आठ परसेंट का पंद्रह साल का, आठ परसेंट का बीस साल का, आठ परसेंट पंद्रहवें साल के एंड का दिया है ये, ठीक है। फैक्टर तो पता लग गया। क्वेश्चन कैसे स्टार्ट करें, भूल जाओ कि नेपाली गवर्नमेंट ने कुछ लोन वोन दिया है, हमें उससे मतलब नहीं। हम ये देखेंगे सेल्स कितना हो रहा है, कैश इनफ्लो हमारे पास कितना कितना, तो दिख रहा है ये आएगा हमारे पास earning before interest depreciation tax and amortisation. मतलब इसमें से सर हमें इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा, टैक्स माइनस करना पड़ेगा, और एमोर्टाइजेशन तो कुछ है नहीं है। सुनना ध्यान से, डेप्रिसिएशन माइनस होगा कोई शक की बात नहीं है, टैक्स माइनस होगा ये भी कोई शक की बात नहीं है, इंटरेस्ट माइनस नहीं होगा, मैंने कहा ना लोन है ही नहीं, इंटरेस्ट क्यों? मैं ये मान के चल रहा हूं कि इक्विटी के ही थ्रू सारा काम हो रहा है, लोन वाला जो डेट वाला काम है वो अलग से करेंगे, उसका कैलकुलेशन अलग से। अच्छा तो सर इसमें से इंटरेस्ट माइनस नहीं करेंगे, टैक्स सेविंग्स और इंटरेस्ट वो अलग से देख लेंगे, खत्म। ठीक है सर, तो हम एक काम करते हैं सर, सी एफ ए टी निकाल लेते हैं। सी एफ ए टी निकालने में दिक्कत नहीं है, इसमें से क्या माइनस करना पड़ेगा, इंटरेस्ट तो माइनस वैसे भी नहीं हो रहा, डेप्रिसिएशन सबसे पहले माइनस करना पड़ेगा। हाँ समस्या ये है कि ये जो आएगा ये कितने साल तक आएगा, बीस साल तक, पर डेप्रिसिएशन जो लगेगा वो कितने साल के लगेगा, दस ही साल। तो सर एक काम करते फिर, अब ये तो दिक्कत है, पहले बीस साल, पहले दस साल का बनाओगे, फिर और एक दस साल का बनाओगे, अलग अलग। इसकी अपेक्षा सर इसको एज इट इज लिख देते हैं, ठीक है सर, टैक्स सेविंग और डेप्रिसिएशन लिख देते हैं, हाँ, और जो जो टैक्स सेविंग और डेप्रिसिएशन अलग से कर देते और जो ये जो आया है इस पे टैक्स देख लेते कितना हो रहा है। अलग अलग भी तो कर सकते हैं सर, देखो मेरी बात समझो, अलग अलग भी कर सकते हो और एक साथ भी कर सकते हो, मतलब पहले दस साल का अलग फिर दस साल का अलग, ऐसा भी कर सकते हो, क्योंकि डेप्रिसिएशन मुद्दा है बस और कुछ नहीं। मैं समझा रहा हूँ, अगर मैं कहूँ पहले दस, first ten years thirty three lakhs minus क्या करोगे डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन कितना ट्वेंटी फाइव लैक्स, तो thirty three minus twenty five आठ, टैक्स का रेट कितना है जी थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट है कि फोर्टी परसेंट है, थर्टी परसेंट ही है ना, आठ का thirty percent two point four, tax this minus this कर लो, सीधा सी एफ ए टी आ जाएगा thirty three minus two point four, thirty point six.
ये पहले दस, और दूसरे में डेप्रिसिएशन रहेगा ही नहीं, तो सीधा सीधा tax thirty three into thirty percent, nine point nine सीधा माइनस कर दो तो twenty three point one zero. ये फर्स्ट टेन ईयर्स, ये नेक्स्ट टेन ईयर्स, इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो। अगर प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे तो एक बार देख ही ले कि फैक्टर दिया ना, आ, हाँ ये बारह परसेंट दस साल का और ये बीस साल का कर ही लेते, थर्टी पॉइंट सिक्स जीरो और दूसरा कितना है twenty three point one zero, five point six five zero, seven point four six nine, जो भी आएगा उसका टोटल मार लेंगे थर्टी पॉइंट सिक्स, क्योंकि डेप्रिसिएशन ना पहले दस साल तक, उसके बाद डेप्रिसिएशन नहीं है तो उस पर कुछ बचत होना नहीं है। M plus M plus M R C, तो सर ये आ गया three forty five point four two three nine के आसपास। इन्होंने कैसे कर रखा है, अच्छा इन्होंने रुपीज़ इन लैक्स में कर रखा है, ठीक है। देखो इन्होंने कर रखा है, अच्छा इन्होंने बाद में इनिशियल इन्वेस्टमेंट भी इसी में से माइनस कर दिया, माइनस इन्होंने टू फिफ्टी कर दिया इनिशियल इन्वेस्टमेंट। अच्छा नेट एनपीवी यही निकाल लो, माइनस टू फिफ्टी, तो nine three forty five point four two three nine minus two fifty, तो आ गया ninety five point four two three nine. कुछ भूल गए हैं तो वो देख लेते हैं आगे क्या क्या किया है इन्होंने। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट दो सौ पचास लाख, ठीक है, ये एक से बीस साल तक आएगा, ये भी ठीक है। उसके बाद टैक्स थर्टी थ्री पे लगाया होगा उन्होंने, तो सीधा सीधा थर्टी थ्री का थर्टी नाइन पॉइंट नाइन, ये टैक्स ठीक है। डेप्रिसिएशन पे टैक्स सेविंग ट्वेंटी फाइव का thirty percent, seven point five ये भी किया तो ये आ गया। टोटल कितना आ गया इनका, एनपीवी नेगेटिव में आया thirty five point zero nine one. हमारा क्या चक्कर है, thirty three into seventy percent, ये ठीक है। दूसरा वाले का क्या दिक्कत है, thirty three minus twenty five, eight into thirty percent, two point four, thirty three minus thirty point six, ये भी सही है। अच्छा ये तो ये फैक्टर नहीं तो टोटल बीस साल का हो गया ना, five point six five zero minus ये, ये बीस साल का टोटल, उसमें से दस साल का हटाना पड़ेगा ना, seven point four six nine minus five point six five zero, तो सर ये one point eight one nine आ रहा है, बिल्कुल कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया था। तो सर कर ले thirty point six zero into five point six five zero, और twenty three point one zero into one point eight one nine, sir ये टू वन फोर आ रहा है, ये गलत है, two one four point nine zero nine minus two fifty, तो नेगेटिव आ गया है sir, minus thirty five point zero nine के आसपास। ठीक है, बात समझ में आ गई ना? हाँ सर, अब समझ में आ गई कि हम ऐसे भी कर सकते थे, इन्होंने ऐसे भी कर रखा, सिर्फ किसकी वजह से, डेप्रिसिएशन की वजह से। तो सर हम ये मान के चल रहा है कि लोन है ही नहीं, जितना भी प्रोजेक्ट में पैसा लगा है 250 लाख है ना, वो 250 लाख इक्विटी के थ्रू है, तो उस हिसाब से हमने कर लिया, तो ये नेगेटिव हमारा एनपीवी आ गया। अब ये क्या निकला, नेट प्रेजेंट वैल्यू, क्या मान के कि पूरा पैसा किसके थ्रू, इक्विटी के थ्रू, इसको इन्होंने कहा बेस एनपीवी। इसके अलावा उन्होंने कहा कि डेट के थ्रू की करना है, डेट के थ्रू तो कैसे काम करो, तो उन्होंने आठ परसेंट से डिस्काउंटिंग किया है, और डेट वाला आपको पता है लोन लिया 150 लाख, ये पैसा आया हमारे पास, अब हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा सिर्फ 15 साल, कितने परसेंट का, 6 परसेंट का, 150 का 6 परसेंट नाइन लाख, ये 15 साल, और इस पे टैक्स सेविंग्स भी होगी, टैक्स सेविंग्स समझते हो ना यार, यस। और repayment of principal fifteenth year में हो जाएगा, तो यार डेट की वजह से हमें फायदा है, और इसको और इसको प्लस कर दोगे और प्लस में ही आए तो उसको उन्होंने क्या नाम दिया, adjusted NPV, adjusted present value project, base NPV और प्रेजेंट, तो इन दोनों को प्लस किया तो ये पॉजिटिव है, तो एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। इसका अल्टरनेटिव भी है कि आप सिर्फ टैक्स सेविंग और इंटरेस्ट पे फोकस करो, पर अब अल्टर है ही नहीं है हमारे सिलेबस में, दे दिया था तो हमने ये कर लिया क्वेश्चन, ठीक है। तो ये तो वो वाला क्वेश्चन है कि भगवान ना करे कभी आ गया तो हम कर लेंगे, पर आने के चांसेस कम है थोड़े से, तो सफिशिएंट है। देखते हैं आगे क्या होगा। बाकी thank you so much, bye bye.